नमस्कार, मैं हूं राजकिशोर और आज राजनीति वहां से जहां से सिर्फ देश की नहीं पूरी दुनिया की नजरें लगी हुई हैं। अयोध्या, वो अयोध्या जिसका मतलब है जिसे युद्ध में ना जीता जा सके, और वाकई अयोध्या ने सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले के बाद ये साबित भी कर दिया है कि इस अयोध्या को कोई नहीं जीत सकता है। ये अयोध्या जीतती है, कोई साम्राज्य नहीं बल्कि दिल जीतती है, आदर्शों की स्थापना करती है। और राम जिनका यहाँ पर जन्म हुआ था, वो राम जिनका प्रताप सिर्फ साम्राज्य नहीं फैलाना था, जिनका प्रताप जीवन शैली बताना था, जिनको ये बताना था कि एक मनुष्य को किस तरीके से जीना चाहिए, वो आदर्श स्थापित करना था। उन आदर्शों की स्थापना की इस धरती पर आप देख सकते हैं कि ये जो तमाम पत्थर, नल नील भी तैयार है, पत्थर भी तैयार है और सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ चुका है। उसके बाद बस अब सेतु बंधन की तरह कैसे भव्य राम मंदिर बने उसका भी तैयार है। और सिर्फ राम मंदिर ना बने, लोगों के बीच में जिस तरीके से वैमनस्य और सांप्रदायिकता का एक विष घुला हुआ था, वो सबसे महत्वपूर्ण है कि वो पूरा विलोप होता नजर आ रहा है और इसी अयोध्या की धरती से। तो आज उसी अयोध्या से, राम की इस धरती से राजनीति का एक विशेष शो आपके लिए, और हमारे साथ एक बहुत खास पैनल है, तमाम धर्माचार, सभी धर्मों के लोग और अयोध्या की बहुत ही शांतिप्रिय और गरिमाशाली, गौरवशाली जनता भी हमारे साथ है। तो आज राजनीति में हमारा प्रश्न ये है कि भव्य राम मंदिर का निर्माण किस तरीके से होगा, उसका स्वरूप कैसा होगा। और दूसरी बात, ट्रस्ट यानी विश्वास, वो तो बहाली हो चुकी है, लेकिन मंदिर से पहले ट्रस्ट बनना है, तो वो जो ट्रस्ट बनेगा उसका स्वरूप क्या होगा। और तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि राम का मंदिर क्या उनके प्रताप की तरह इस देश की गंगा जमनी संस्कृति के लिए एक मिसाल बनेगा। तो इन्हीं मसलों पर हम बात करेंगे और आप देख सकते हैं हमारे साथ एक बहुत खास पैनल है। और मैं सबसे पहले करपात्री जी महाराज आपके पास आऊंगा और मैं आपसे पूछना चाहूंगा, बात हो रही है ट्रस्ट की, मंदिर बनेगा तब जब पहले ट्रस्ट बनेगा, तो ट्रस्ट का स्वरूप कैसा हो?
ट्रस्ट के पहले भी आता है इंटरेस्ट।
जी।
ट्रस्ट के पहले इंटरेस्ट होना चाहिए।
जी।
जब इंटरेस्ट होगा तो ट्रस्ट बड़ी बड़ी जल्दी बन जाएगा। और इस ट्रस्ट बने इसके पहले मैं भारत सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ कि तीन महीना के अंदर हम लोग इंटरेस्ट लेकर के ट्रस्ट तो बना ही लेंगे, जैसा आदेश होगा सुप्रीम कोर्ट का वैसा किया जाएगा, लेकिन इसके पहले एक आदेश होना चाहिए कि यहाँ जो तराशे गए पत्थर हैं इसको वहाँ पे पहुँचाया जाए, क्योंकि काफ़ी समय से हमारे रामलला जी टेंट में जो है विराजमान हैं। वो दुर्दृश्य हम लोग देखते हैं, जब देखने जाते हैं तो आंख से आंसू आता है कि फटा हुआ कपड़ा और दो वक्त का भोजन नहीं, जो राजा राम राजा कहलाते थे आज जो टेंट में पड़े हुए हैं, तो जितना अविलंब हो सके उतना अविलंब वहाँ पर मंदिर का निर्माण होना चाहिए।
जी। चलिए, तो सन्यासी राम बने, उसके बाद उनका फिर से राम राज्य होता है। तो परमहंस जी, कुल मिला के राम राज्य की स्थापना इस मंदिर के निर्माण के साथ अवश्यंभावी।
बिल्कुल ऐसा है कि सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के साथ ही रामराज की स्थापना हो गई। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने उद्बोधन में कहा कि एक नया सवेरा आ गया है। नया सवेरा मतलब नफरतों का दौर खत्म हो गया। पहले जो है, जो ये गंदी राजनीति, जातिवाद, परिवारवाद को लेकर के धर्म और मजहबों के नाम पर खून बहाना, लड़ाना था, उसका दौर खत्म हो गया। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो है लोगों के अंदर कुत्सित मानसिकता, नफरत से उठा करके राष्ट्रवाद की स्थापना किए। और ये बहुत बड़ी बात है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सर्वोच्च अदालत के फैसले से सब खुश हैं। और अब लोगों ने एक बात साबित कर दिया है यहाँ कि हम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई बाद में हैं, सबसे पहले हम भारतीय हैं और प्रत्येक भारतीय भाई भाई हैं। और संविधान हमारा सबसे बड़ा ग्रंथ है और न्यायपालिका से जो आदेश आया वह उसका पालन करना हमारा परम कर्तव्य है और उसको करके हम लोगों ने दिखा दिया है। जैसा कि रामराज में था कि सब नर करहि परस्पर प्रीति, सब नर करते थे, उसी तरह से ये माहौल जो बन गया है, अब नफरत बिल्कुल खत्म हो चुकी है। बाहर से एक दो चंद लोग ओवैसी जैसे अगर नफरत फैलाने का दुस्साहस कर रहे हैं तो जनता उनको नकार रही है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। इसलिए अब हिंदुस्तानी जनता को न कोई बहका सकता है, न कोई भड़का सकता है। हम लोग भाईचारे के अब उस रास्ते पर चल चुके हैं जिसको अब कोई रोक नहीं सकता। इसी के साथ अब राम राज की स्थापना भारत विश्वगुरु के पद पर हो गया और राम मंदिर निर्माण के साथ राष्ट्र मंदिर निर्माण भी शुरू हो गया है।
जी, बहुत महत्वपूर्ण बात आपने कही, क्योंकि राम मंदिर के निर्माण के साथ राष्ट्र का मंदिर बनना चाहिए। जब बात आती है नफरतों के दौर जो जमींदोज हो चुके हैं, बबलू खान साहब, आपने एक नई मिसाल कायम की है, आपने काई भी साफ की है, और वो सिर्फ काई सिर्फ साफ नहीं हुई है, बल्कि जो तमाम दिलों पे एक तरीके की लेप, जो एक उन पे आवरण चढ़ गया था, वो भी इसी तरीके से आप जैसे लोगों के प्रयास से खत्म हुए। अब ट्रस्ट की बात हो रही है, आपने ट्रस्ट पर भी दावा ठोका है, तो ट्रस्ट तो बनाया लेकिन ट्रस्ट पर भी दावा ठोक दिया, इसको कैसे कहा जाए?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ, ट्रस्ट की बात तो भी हम बाद में करेंगे। देख लीजिए, जहाँ पर श्री रामचंद्र जी ने जन्म लिया है, मात्र चंद दूरी पे मैंने भी जन्म लिया है। और मैं वास्तव में बता, बताना चाहता हूँ कि राम के इच्छा अनुसार और राम मंदिर निर्माण के लिए ही मैंने अयोध्या में जन्म लिया है। और मैं बताना चाहता हूँ, राम की लड़ाई जो ये अदालत में चल रहा था, तो वास्तव में राम किसी हिंदू के अकेले नहीं, राम हिंदुस्तान के सबके राम। तो मैं कहना चाहता हूँ, जिस तरीके से पहले हमारे हिंदू समाज के लोग राम की लड़ाई लड़ रहे थे और मुस्लिम विरोध कर रहा था, तो कहीं न कहीं से राम के शक्तियों से मुस्लिम समाज बाहर निकला राम की लड़ाई लड़ने के लिए। तो राम की ही शक्तियों से राम के ही इच्छा शक्तियों से ये पांचों जजों ने ये फैसला सुनाया। और मैं बताना चाहता हूं, राम के ही इच्छा शक्तियों से ये ट्रस्ट बनेगा और राम के ही इच्छा शक्तियों से भव्य Ram Mandir के निर्माण बहुत जल्द होगा।
चलिए, कुल मिला के रघुपति राघव राजा राम सबको सन्मति दे भगवान, तो सन्मत की बात हो रही है। तो सत्येंद्र दास जी, मैं आपके पास आऊंगा। जब असदुद्दीन ओवैसी जैसे लोग, चंद लोग, दरअसल उनको शायद हमें लगता है बहुत तवज्जो भी नहीं देनी चाहिए, लेकिन चूंकि जमहूरियत है, लोकतंत्र है, उसमें वो संसद चुनकर आते हैं, जब इस तरीके की बात होती है तो उस पर बहुसंख्यक समाज, जब हिंदू समाज को किस तरीके की संजीदा प्रतिक्रिया देनी चाहिए, मैं चाहता हूं कि ये संदेश आप अयोध्या से दें। उससे पहले असदुद्दीन ओवैसी ने क्या कहा, ओवैसी ने, वो भी हम सुना देते हैं। और अब मैं चाहूंगा कि आप इस पर जो है किस तरीके से बहुसंख्यक समाज को प्रतिक्रिया देनी चाहिए और खासतौर से साधु सन्यासी जो उनको रास्ता दिखाते हैं।
देखिए, बहुसंख्यक समाज सदा ही सद्भाव की बात किया है, आज ही नहीं पूर्व से करते आया है और करता भी रहा। रही बात ओवैसी जी की, ओवैसी जी को वास्तव में जिस तरह की बात, चूँकि हमारे इस राम जन्मभूमि आंदोलन के लिए अभी आप देख रहे हैं बबलू खान जी ने किस तरह की बात की और आज से ही नहीं लगातार तीन वर्षों से कहते आ रहे हैं और सदा ही साधु संतों के बीच पर, अयोध्या के बीच पर और हिंदुओं के बीच पर रह करके उन्होंने सदा सद्भाव की बात की है। लेकिन ओवैसी जैसा व्यक्ति, उस व्यक्ति को वास्तव में चले जाना चाहिए आईसीयू में, ऐसे व्यक्ति को। और जो राम पे टिप्पणी, जो राम को अपना जो कि आदर्श है राम, और राम पे जो टिप्पणी करते हैं, अयोध्या पे जो टिप्पणी करते हैं, भगवान राम के मंदिर पर जो टिप्पणी करता है, उसे आईसीयू में जाने की आवश्यकता है, अयोध्या में नहीं। और राष्ट्र से बाहर जाने की जरूरत है, अयोध्या में नहीं, भारतवर्ष में भी रहने का उन्हें अधिकार नहीं है।
चलिए, खैर ये तो देखिए भारत का संविधान है, वो ये तय करेगा, लेकिन हमारे साथ रामलला मंदिर के मुख्य पुजारी महंत देवदास जी भी आ गए हैं। मैं आपसे पूछना चाहूँगा मम्मी जी, हम जिस दिन ये फैसला आ रहा था उससे पहले मैं लगातार आपसे <laughs> दिल्ली से अपने नोएडा स्टूडियो से चर्चा करता रहा हूँ, लेकिन आज अयोध्या की धरती पर आने का मौका मिला है, तो अयोध्या की धरती से अब विलंब के ही कारण कीजिए, तुरंत प्रभु आयुष दीजिए, अब देर किस बात की?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, सभी लोगों ने स्वीकार किया जैसा सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है, तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के पालन करना पड़ेगा। और उन्होंने तीन महीना का समय दिया कि जिसमें आप ट्रस्ट बना लीजिए। तीन महीना के पहले बन सकता है, तीन महीना तो अंतिम सीमा है। तो ये सरकार, केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है, तीन महीने के पहले एक महीने में बना सकती है वो ट्रस्ट बना करके। और क्योंकि जब तक ट्रस्ट नहीं बनेगा तब तक मंदिर के संबंध में कोई भी कार्य संभव नहीं है।
ट्रस्ट को लेके महंत जी, रामविलास वेदांती जी और तमाम लोगों के बयान आए हैं, नाम तो चूंकि एक प्रमुख उनका आया इसलिए मैं ले रहा हूँ, लेकिन तमाम लोग कह रहे हैं, उनका ये कहना है कि ट्रस्ट में ऐसे लोगों को सम्मिलित ना किया जाए जिनका इस आंदोलन से, इस धरती से उस तरीके से कोई संबंध नहीं रहा, कोई योगदान नहीं रहा। आपका क्या मत है?
हमारा कहना है कि ट्रस्ट ऐसा बने जो योग्य व्यक्ति हों, जो समर्पित हों, जिनकी ये क्षमता है कि निर्णय लेने की, और क्योंकि यह बहुत बड़ी बात है राम जन्मभूमि के मंदिर बनाने का निर्णय लेना, उसके आकार प्रकार को देखना और उसमें सहयोग करना, इसलिए बुद्धिजीवियों की ज़रूरत है और जो इस पर विचार कर सकते हैं, सोच सकते हैं। मेरे विचार ये हैं कि ऐसे केंद्र से लेकर के, राज्य से लेकर के, अयोध्या से लेकर ऐसे ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे संतों को उसमें सम्मिलित किया जाए, जिससे किसी प्रकार का कोई ऐसी बात न आवे जो ट्रस्ट में भी दरार पैदा हो और लोग समझें कि ये ट्रस्ट क्या बना है, ये तो लूट का ट्रस्ट है, ऐसे हम समझ लेते हैं। ऐसे लोग आते हैं ट्रस्ट बना करके और जो अलग से अपनी रोटी सेकते हैं, अलग अपनी अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। इसलिए स्वार्थ सिद्ध करने वाला न हो, जो रामलला को समर्पित हो, ऐसे योग्य व्यक्तियों को ही इसमें सम्मिलित करना चाहिए, तभी यह संभव है कि पूरा हो सकेगा।
बिल्कुल, अगर योग्य व्यक्ति नहीं होंगे और उनकी भावना नहीं होगी तो शायद ट्रस्ट पर भी ट्रस्ट उस तरीके से नहीं हो पाएगा। लेकिन निश्चित तौर पे जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, पूरे देश ने पूरी परिपक्वता के साथ, पूरे आदर के साथ उसको अंगीकार किया, उसके बाद सरकार अपने आप में सक्षम है कि किस तरीके से उसको आकार दिया जाए। लेकिन जब ट्रस्ट की बात आती है तो ये जरूर याद दिलाना चाहूँगा कि एक सोमनाथ ट्रस्ट है जिसमें केंद्र के भी चार लोग होते हैं, राज्य के भी चार लोग होते हैं, दो मॉडल हैं इस तरीके से, जबकि अमरनाथ और वैष्णो देवी माता श्राइन बोर्ड, इन बोर्ड में राज्य सरकारें उसको संचालित करती हैं। तो अब इसका स्वरूप कैसा होगा, क्या होगा, ये तो थोड़े दिन की बात है, आ ही जाएगा। क्योंकि जो सबसे बड़ा रुका हुआ फैसला था वो आ गया और उसके बाद जिस तरीके से लोगों ने उसका इस्तकबाल किया, कुछ लोग के गिले शिकवे हो सकते हैं, लेकिन वो संविधान के दायरे में रहे और उन्होंने पूरी तरीके से उस पर भरोसा किया। तो अब इस पर हम आगे बढ़ते हैं। ब्रजमोहन दास जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ट्रस्ट की तो बात बहुत ज़्यादा हो रही है, लेकिन मंदिर का स्वरूप आपके हिसाब से क्या होगा और मंदिर निर्माण का असली लक्ष्य क्या होना चाहिए?
देखिए, मंदिर का स्वरूप तो मैं यही मानूंगा जो हमारे पूज्य संतों ने बहुत पहले जिस मॉडल को पूजा है, चाहे देवरवा बाबा हो, चाहे परमहंस जी हो, हाँ, चाहे महंत अवैधनाथ जी हों, तमाम संतों ने जिस मॉडल को रूप मानकर पूजा है, गांव-गांव जिस मॉडल का स्वरूप घूमा है और तमाम कारसेवकों ने जिस मॉडल को अपने दिल में रखकर अपने प्राणों की आहुति दे दी, तो मैं तो मानूंगा इसी मॉडल को बनाना तो और इसको व्यापक करके, विशाल करके इसी मॉडल को बनाया जाए, इस मॉडल को चेंज ना किया जाए,
और अच्छा।
चलिए, हमारे साथ हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास जी भी हैं और कुल मिला के राम दुआरे तुम रखवारे होत ना आज्ञा बिन पैसारे, तो बिना हनुमान जी की कृपा के कुछ होना नहीं है।
ये मेरा मानना।
तो कुल मिला के अब क्या लगता है, कब तक सपनों का मंदिर रामलला कब टेंट से पूरी तरीके से जो है पक्की छत के नीचे आ जाएंगे?
देखिए, पहले तो आपके चैनल के माध्यम से पूरे देश को बधाई, मीडिया कर्मी को धन्यवाद, क्योंकि मीडिया कर्मी की देन है कि पूरे देश में किसी भी प्रकार का किसी माहौल नहीं बिगड़ा। रही भव्यता प्रदान करने की, तो जिस उद्देश्य को लेकर साधु संत हिंदू जनमानस लाखों करोड़ों राम भक्तों ने बलिदान दिया, वो सपना साकार हो गया। निहत्थे कार सेवकों ने जिस हिसाब से बलिदान दिया, वो सपना साकार हो गया। दिव्य और भव्य राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण में अब तो आदेश आ गया, तीन महीने के अंदर जो कमेटी बननी है, कमेटी गठित होने के बाद उसमें आ, क्योंकि कोई साधारण है नहीं कि एक कमरे का कोठरी है कि एक पत्थर धरो काम तैयार हो जाए, लेकिन लेकिन एक सवाल मैं उठाऊंगा इसके नाते, क्योंकि वैकल्पिक व्यवस्था कुछ जहाँ पे रामलला विराजमान है, टेंट को बदल कर वैकल्पिक व्यवस्था हो जाए। भव्य और दिव्य मंदिर आप आराम से अस्थिर से बनाते रहिए, कोई नहीं रोकने वाला है, कोई नहीं टोकने वाला है।
कम से कम गर्भगृह हो जाए।
भव्य भव्य और दिव्य इतना विशाल बनाइए कि पूरा विश्व आकर देखे, कहे कि हाँ भगवान राम की जन्मस्थली ऐसी है।
चलिए, कुल मिला के गर्भगृह पे आपका ऐसा मानना है कि जब फैसला हो ही चुका है तो कम से कम उसको फिलहाल एक ऐसा स्वरूप दिया जा सके जिससे उनको टेंट में न कहा सके। हमारे साथ कविवर भी हैं, इस मौके पर मैं चाहूँगा तो थोड़ा सा अपना परिचय दें और साथ में मैं चाहता हूं कि इस मसले पे जो है अशोक जी, मैं मैं चाहूँगा कि आप इस मसले पर दो पंक्तियों से कुछ ऐसा कहें कि जिससे पूरे देश को संदेश जाए।
स्वागत। फैसला आ गया कोई जिद ना करें, फैसला आ गया कोई जिद ना करें, करके प्रतिरोध लघु अपना कद ना करें। आओ मंदिर यो मस्जिद बनाए यहीं, आओ मंदिर वो मस्जिद बनाए यहीं, पार सद्भावनाओं की हद ना करें। और हमारा, हमारी अयोध्या जैसा कि इसके नाम से ही परिलक्षित है, शांति के प्रतीक है। यहाँ के हिंदू मुसलमान फैसला आने से पहले, फैसला आने के बाद, देखिए बबलू खान उदाहरण के रूप में यहाँ हैं। तो मैं इस पर मैं चार पंक्तियाँ कहना चाहता हूँ कि शांति की अयोध्या में युद्ध चल नहीं सकता, शांति की अयोध्या में युद्ध चल नहीं सकता, उग्रवाद का बिरवा फूल फल नहीं सकता, दाल गल नहीं सकती मजहबी सियासत की, दाल गल नहीं सकती मजहबी सियासत की, ओ फैसला अदालत का दिल बदल नहीं सकता, फैसला अदालत का।
बिल्कुल, बहुत जरूरी है। बहुत सुंदर अशोक जी, मुझे लगता है कि कई बार कविता में वो शक्ति होती, कहा जाता है कि जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, जहां सूर्य की किरणें नहीं पहुंच पाती हैं कवि उन भावनाओं को भी वहां पर पहुंचाकर इस तरीके से आपके दिल के ऐसे उमंगों की परवान चढ़ा देता है, ऐसी कोपलें खोल देता है जो सद्भावना का वृक्ष तैयार करती हैं। तो हमारे साथ अतुल कृष्णदास जी भी हैं। अतुल जी, मैं आपसे समझना चाहूँगा, आप इन सब में भगवा के साथ में सफेद शांत की प्रतीक, चूंकि शांत की बात आए तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ऐसे मौके पर आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
अभी एक शब्द आपने कहा कि जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, तो मेरे हृदय के भी एक शब्द है, मैं वो सुनाना चाहता हूँ। ये मंदिर बनने के पहले के शब्द हैं। हृदय तस्वीर है तेरी, जुबां पर नाम है तेरा, नजर बदहोश तड़पती है, सदा पूछे मकां तेरा।
बहुत अच्छा।
कहूँ क्या आस दूँ इसकी, समझ अब तक न पाया है, बहाती नीर रातों दिन, बताओ क्या गुनाह मेरा। मेरी आंखें वर्षों से जिस अभिलाषा के लिए तरसती रही हैं, आज इस अयोध्या की धरती पे दीपावली में कई वर्षों के बाद आया और यह गुरुदेव सरकार की कृपा थी। और मैं ये जानता भी नहीं था कि ऐसा फैसला मेरे आने पर हो जाएगा। सबसे बड़ी बात मैं कहना चाहता हूं कि सारे विश्व के सभी लोगों से एक निवेदन भी कहना चाहता हूं, करना चाहता हूं कि जिस शांति का स्वरूप सबने परिचय दिया है, उसी शांति के साथ आगे भी लोग बढ़ते रहें और आनंद करते रहें। जय सिया राम।
बिल्कुल, जिस आनंद की आप बात कर रहे हैं, तो राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भयो गयो सब शोका, तो शोक का बिल्कुल राम ना हो।
परमहंस जी भी गाना चाहते परमहंस जी भी गाना चाहते हैं।
जी जी प्रमाण जी, मैं बिल्कुल चाहूंगा, क्योंकि जब आप जैसे साधु सन्यासी कोई बात कहते हैं और जब उसको छंद में पिरोकर कहते हैं तो उसका असर ज्यादा पड़ता है। तो मैं चाहता हूं कि ABP Ganga पे ये असर उसी तरंग की तरह बहे।
देखिए, एक राष्ट्रवाद से ओतप्रोत एक लाइन का गीत मैं गुनगुनाना चाह रहा हूं, जिसको प्रभु श्री राम के समय में जब मानवतावादी ताकतें प्रभु श्री राम के पास आ गईं और आतंकवादी ताकतों का सेमिनार लंका में एकत्रित हुआ। प्रभु श्री राम ने समझाने का प्रयास किया कि मानवता सबसे बड़ा धर्म है, इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है, नफरत छोड़ दो। विभीषण समझ गए और विभीषण रावण को समझाए, नहीं समझा तो विभीषण आगे आकर के विभीषण ने कहा कहा जो इंसानियत की लीक छोड़ दिया, ऐसे अगर सगा भाई है तो उसको भी छोड़ देना चाहिए, लेकिन इंसानियत नहीं छोड़ना चाहिए। नफरत के लिए उन्होंने कहा, नफरत फैलाने वालों के लिए विभीषण ने गाया था। मैं एक मिनट गाता हूँ। विभीषण ने रावण से कहा, तमाम जो है जब आतंकवादी के सामने खड़े हुए तो विभीषण पहले समझाए और जब नहीं समझे एक शब्द कह करके फिर चले गए। क्या कहते हैं? कहे ना राम नाम लीन हो, कहे अरे राम माने राष्ट्र, माँ माने मंगल, राम माने राष्ट्रवाद, राम माने मानवता, राम माने भारतीय संस्कृति और मानवता के आदर्श। विभीषण जी कहते हैं ऐसे राम का विरोध। कहे ना राम नाम लीन हो तन भरी जवानी में, कहे अरे तू डूब के मर जा रे चुल्लू भर पानी में, तू डूब के मर जा रे चुल्लू भर पानी। बोले अरे नफरत फैलाने वालों, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना, लेकिन हिंदुस्तान की धरती में हिंदू मुसलमान सिख ईसाई अब इनमें कोई तोड़ नहीं सकता, अब इसमें कोई नफरत नहीं फैला सकता। जय श्री राम।
बिल्कुल सही है और कुल मिला के नफरत का कोई स्थान नहीं होना चाहिए, चूंकि जहां पर धर्म है वहां पर नफरत का स्थान नहीं हो सकता। हमारे साथ डॉक्टर राघवेश दास जी भी हैं। राघवेश दास जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, फिर मैं ट्रस्ट पे आ रहा हूँ, क्योंकि रामविलास वेदांती जी ने कहा है कि जो सवाल मैंने मुख्य पुजारी जी से भी पूछा था, तो उनका कहना है कि ट्रस्ट में किसको रखा ना जाए किसको ना रखा जाए, उन्होंने गाइडलाइन तय की है। तो मुझे लगता है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है, सरकार को उसकी जिम्मेदारी दे दी है, तो उसके लिए थोड़ा इंतजार करना उचित नहीं था। इस तरीके से पहले बात करना क्यों आवश्यक लग रहा है?
देखिए, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का हम सब संत स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं और जजों को बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद देते हैं। और हमें प्रतीक्षा है कि सरकार उस ट्रस्ट का निर्माण करे जिस ट्रस्ट के द्वारा भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का निर्माण होना है। और उस ट्रस्ट में कौन होगा कौन नहीं होगा ये तो सरकार ही तय करेगी, लेकिन हम लोग अपना अपना विचार, जैसा कि लोग जानना चाहते हैं कि उस आगामी जो मंदिर निर्माण ट्रस्ट होगा, वैसे भी पहले भी मंदिर निर्माण उच्चाधिकार समिति बनी थी, लेकिन उन सारी समितियों को, सारे ट्रस्टों को सुप्रीम कोर्ट ने दरकिनार करते हुए एक नया ट्रस्ट बनाने के लिए सरकार को आदेश दिया है कि तीन महीने के अंदर वो ट्रस्ट का निर्माण करे। अब ये बात आती है कि उस ट्रस्ट में कौन होगा, तो हम लोग अपनी अपनी मंतव्य, अपनी अपनी कल्पना कर सकते हैं। और मेरी व्यक्तिगत अपनी कल्पना है कि केंद्र सरकार का एक प्रतिनिधि, प्रदेश सरकार का प्रतिनिधि, विश्व हिंदू परिषद केंद्रीय कोई एक सदस्य राष्ट्रीय स्वयंसेवक का, और राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के आंदोलन में जो लोग सक्रिय भूमिका निभा रहे थे उनमें से, और मुझे लगता है कि सभी संप्रदाय के एक एक संतों को,
वेदांती जी को भी शामिल किया जाना चाहिए।
देखिए मैं ये नहीं कह सकता कि उनको शामिल किया जाना चाहिए कि नहीं किया चाहिए, ये और लोग भी कहेंगे, लेकिन मैं एक संदेश जरूर देना चाहता हूं।
किया जाना चाहिए। देखिए,
इस निर्णय को आने के बाद पूरे देश के हिंदू और मुसलमानों को एक मेरा आह्वान है कि हम सबकी नसों में पूर्वजों का पुण्य रक्त प्रवाह हो, गुणशील साहस बल तथा सब में भरा उत्साह हो, हम सब के हिये में सदा, हिंदुओं में भी, मुसलमानों में भी, सिखों में भी, ईसाइयों में भी, हम सब के हिये में सदा संवेदना की दाह हो, हमको तुम्हारी चाह हो, तुमको हमारी चाह हो।
नहीं वेदांती जी को सम्मिलित किया जाना चाहिए, ये अयोध्या के धर्माचार्यों की डिमांड है।
ये राष्ट्र मंगल के लिए हम सबको एकमत रहना राष्ट्र के लिए बहुत मंगलकारी होगा।
एक मिनट, देखिए, डॉक्टर परम पूज्य श्री रामविलास वेदांती जी एक ऐसे समर्पित संत हैं और जिनको जो सबको सद्भाव में लेकर के और राम मंदिर निर्माण के लिए जो दिन रात परिश्रम किए हैं, और अयोध्या के सारे साधु संत उनको चाहते हैं कि ये ट्रस्ट जब गठित हो तो परम पूज्य डॉक्टर श्री रामविलास वेदांती जी को प्रमुखता से उनमें स्थान मिलना चाहिए। उसमें रा, राम रामलला के मुख्य पुजारी श्री सत्येंद्र दास जी महाराज जी को, जो हम लोगों के गुरु तुल्य हैं, उनको उसमें प्रमुखता से जगह मिलनी ही चाहिए और चाहे जिसको रखा जाए।
नारायण मिश्रा जी, आप कुछ कह रहे थे जब ये चर्चा चल रही थी तो आप उस समय बुदबुदा रहे थे, तो माइक दूर था, तो मैं सिर्फ माइक आपके पास ला रहा हूँ, सवाल भाई।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Ram Mandir में के आंदोलन से जो जुड़े लोग हैं उनका सबका ध्यान रखना चाहिए। कारण है कि आज जो सन उनचास से लोग लगे हुए हैं, आज से नहीं, ये विगत कई वर्षों से जो लगे हैं, अखाड़े के लोग और तमाम अन्य धार्मिक संगठन से लोग जो लगे हैं, तो सबकी मानसिक इच्छा है कि जो उससे जुड़े लोग हैं सबका सम्मान करना चाहिए उसमें ट्रस्ट के माध्यम से।
चलिए, मैं मुख्य पुजारी जी के पास ही आ रहा हूँ, चूंकि देखिए जब चर्चा चल रही है तो बिना आपके पास आए बात नहीं हो सकती, आप हमारे बीच में विराजमान हैं, मौजूद हैं यहाँ। ट्रस्ट पे ही फिर मैं आ रहा हूँ आपके पास, चूंकि मैंने दो मॉडल जैसा आपको बताया कि एक बोर्ड है दो, अमरनाथ और वैष्णो देवी, और दूसरी तरफ जो राज्य सरकारों के अधीन रहते हैं, दूसरा सोमनाथ ट्रस्ट है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों के प्रतिनिधि होते हैं। सभी जगह अच्छा काम चल रहा, अच्छे से संचालन हो रहा है। आपकी मंशा क्या, क्योंकि रामलला जहां विराजमान है उनकी सेवा शुश्रूषा का अधिकार उन्होंने खुद आपको दिया है, तो मैं आपकी इच्छा चाहता हूं कि आप कैसे कह रहे हैं।
देखिए, जो ट्रस्ट बने हैं उस ट्रस्टों में रहने वाले लोग अनुभवी हैं। मैं कह रहा हूँ कि योग्य और अनुभवी और उन्हीं लोगों को रखा जाए जिनको इस संबंध में अनुभव हो।
जिससे कि यह ट्रस्ट की जो जैसे आप बता रहे हैं सोमनाथ और वैष्णो देवी का, वो बड़े ही ढंग से हम लोग दर्शन करने गए हैं। जिस सुचारू रूप से, जिस ढंग से, जिस अनुशासन में वह चल रहा है, उसी का अनुकरण करके यहाँ पर भी वह ट्रस्ट बने, ऐसे ही अनुशासन में ही यह राम जन्मभूमि का वो दर्शन और सारी व्यवस्था चले, यह हमारी इच्छा है।
और एक बात और अभी यहाँ से कही गई, महंत राजू दास जी ने कही, उन्होंने कहा कि जब तक भव्य मंदिर बनेगा तब तक बनेगा। तो जो आपकी सबसे बड़ी वेदना रही है कि रामलला किस हाल में है, तो क्या जब तक भव्य मंदिर बनने का मार्ग प्रशस्त नहीं होता है तब तक क्या गर्भगृह में कुछ टेम्परेरी स्ट्रक्चर ऐसा किया जाए जिससे तात्कालिक रूप से कुछ हो जाए?
देखिए, ऐसा है कि उसमें चारों ओर से कपड़े ही हैं और ये कपड़े आते हैं रुड़की से, जिसमें फायर प्रूफ और वाटर प्रूफ है। तो इसी प्रकार से और कोई वस्तु हो जैसा कि वो दीवार के रूप में लगा दिया जाए और उसको टाट उस त्रिपाल को हटा करके ऊपर छत लगा दिया जाए, और जहाँ रामलला जिस रूप में बैठे हैं, जिस रूप में पूजा होती है, उसी रूप में होती रहे। ये विकल्प यह ट्रस्ट कर सकता है, बिना ट्रस्ट बने होना नहीं है और वही कर सकता है। विकल्प रूप में ये कहा जाता है, जो सबकी भावना है कि वो उस त्रिपाल को हटाइए और वहाँ पर ऐसी कोई वस्तु को लगा दीजिए और बिना हटाए वो सब ज्यों के त्यों रहे ही बन सकता है। कोई ऐसी नहीं कि उसको हटा करके, जैसा कुछ लोगों का प्रस्ताव उसको हटा दिया, जब मूर्ति हटा के तब बना, ऐसा नहीं। वहाँ मूर्ति रही तब भी बना है। मूर्ति पहले कपड़े का था और फिर बाद में ये कपड़े आए, माने वाटर प्रूफ, फायर प्रूफ, उसी प्रकार से आकर के वहाँ बन सकते हैं। और इसके लिए जो कीमती वस्तु हो और जो हर व्यवस्थाओं को सहन करने की क्षमता हो, ऐसे विकल्प किया जा सकता है।
कुल मिला के वरुण दास जी, आपके पास भी आना चाहूँगा मैं। कुल मिला के बात ट्रस्ट की हो रही है, रामलला के गर्भगृह पर एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर की बात हो रही है, आपका मत?
दोनों बातें बहुत सही है, क्योंकि संत इतने दिन से प्रतीक्षा करते करते इतने उतारू हो गए हैं कि कुछ वहाँ पर अस्थायी व्यवस्था होनी चाहिए। दूसरी बात है, ट्रस्ट का निर्णय भारत सरकार करेगी, लेकिन अब जिस प्रकार से आप लोगों ने विषय उठा दिया है आज मीडिया के लोगों ने, जो राम जी का पूरा संदेश देश में पहुंचा रहे हैं और अयोध्या को भी प्रतिष्ठित कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए। तो ये विषय एक नया आ गया है, ट्रस्ट में कौन हो गया, संतों से पूछा जा रहा है, जबकि इनका ये विषय है ही नहीं है। लेकिन ये पूछकर इस प्रकार से बातें आ गई है कि अब तो भारत सरकार को भी मैं आपके माध्यम से निवेदन करूंगा कि उसको भी ये निर्णय लेने में थोड़ी संकोच होगी कि किसको रखें किसको ना रखें। तो मुझे लगता है कि पहले दौर में मुझे लगता है कि पहले दौर में ट्रस्ट को बड़ा व्यापक बनाना पड़ेगा, थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा और जो जो इसके पक्षकार रहे हैं, जो लोग इससे लड़ने वाले रहे हैं, जो इसमें आहूत होने वाले रहे हैं और जो यहाँ के प्रतिष्ठित लोग हैं, जैसे कुछ चार पांच नाम अयोध्या के तो बिल्कुल ही हैं जो ट्रस्ट में रहेंगे ही, देश के अंदर भी बहुत बड़े बड़े नाम हैं जो रहेंगे और विदेश से भी कुछ नाम इस ट्रस्ट में रहें और ट्रस्ट बड़ा व्यापक हो, बहुत ही सुंदर हो।
नहीं वरुण दास जी, देखिए मीडिया या हमारी अगर आप बात करें तो हमारे पूछने का आशय संतों की तरफ से बात उठी थी इसलिए हमने पूछा। और एक चीज और थी इसमें, दूसरी बातें थी, यहाँ किसी ने नहीं कहा किसको होना चाहिए किसको नहीं होना चाहिए। मुख्य पुजारी जी ने कहा कि वहां पर योग्य लोगों को होना चाहिए, इसके अलावा शायद उन्होंने कोई नाम नहीं कहा था। ये मेरे क्या बात थी। और हमारे साथ भोजपुरी सिंगर हैं, ऐसी स्थिति में क्या नाम है भैया आपका?
सर मेरा नाम वरुण उपाध्याय, वरुण बहार है।
जी, तो वरुण जी, मौजूदा परिस्थितियों में आपने सुना कि यहाँ पर सब गुणी लोग हैं, साधु संत लोग हैं, ऐसी स्थिति में जब ये फैसला आ चुका है तो मैं चाहूंगा कि कुछ तराने आपकी तरफ से भी छेड़े जाएं।
बहुत ही खुशियों का माहौल है और आज टेंट से निकल के हमारे प्रभु राम जी महलों में जाने वाले हैं। हमारे परम आदरणीय गुरु जी हमारे साथ में हैं, माननीय बृजमोहन जी, और हमारे समस्त जो है गुरुवर जिनका आशीर्वाद हमारे ऊपर है, उन्हों उन्हीं लोगों के आशीर्वाद से मैं कुछ गाता हूँ।
संगीतबद्ध।
जी जी। कि धन धन अयोध्या नगरिया, अरे धन धन अयोध्या नगरिया, हो जहाँ राम जी जन्मे। धन धन अयोध्या नगरिया, हो जहाँ राम जी जन्मे। राम जी जन्मे हो लखन लाल जन्मे, हाँ लखन लाल जन्मे। दशरथ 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 जी के अंगनैया, हो जहाँ राम जी जन्मे। धन धन अयोध्या नगरिया, हो जहाँ राम जी जन्मे। अनधन लुटावे कौशल्या रानी, अनधन लुटावे कौशल्या रानी, कौशल्या रानी कौशल्या रानी। अनधन लुटावे कौशल्या रानी। दशरथ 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 लुटावे मुंदरिया, हो जहाँ राम जी जन्मे। धन धन अयोध्या नगरिया, हो जहाँ राम जी जन्मे।
बहुत सुंदर वरुण जी, बहुत सुंदर। आपसे भी बहुत डिमांड आ रही है पब्लिक की तरफ से, आप अपना परिचय दें और आप भी जरा ये जो पूरी चर्चा चल रही है तो बिना संगीत के सत्संग पूरा नहीं होता है, तो जरा उस पर आप भी चार चांद लगा दीजिए।
जी, हमारा नाम धरणीधर पांडे। और देखिए, सबसे पहले तो हम ये कहना चाहेंगे, यह सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही अच्छा निर्णय है जिससे संपूर्ण भारत को अति प्रसन्नता।
संगीतबद्ध।
जी, जे कराम ना बिगड़ी हैं ओकर के हो का बिगाड़ी, जे कराम ना बिगड़ी हैं ओकर के हो का बिगाड़ी। प्रभु श्री राम के शरण में जो भी आया वह खाली हाथ नहीं गया। और आजकल देखिए Facebook और अन्य जगहों पे बड़ा मैसेज आ रहा है, वो क्या नाम, वो ऐसी कहता है कि हमें खैरात में नहीं चाहिए। मैं उससे कहना चाहता हूँ, उसको कौन बुला रहा है यहाँ देने के लिए? ये बबलू खान जैसे लोग हैं भारत में जो सांप्रदायिकता को बना करके रखने वाले हैं। ओवैसी जैसे लोगों को अयोध्या नहीं बुलाई जा रही है जो वो कहता हमको खैरात में नहीं चाहिए। ये प्रभु श्री राम की भूमि है, यहाँ जिसका भाग्य होगा, जिसके जन्म जन्मांतर के पुण्य उदय होंगे, वह अयोध्या की भूमि पर आने का अधिकारी होगा। जय श्री राम।
चलिए, कुल मिला के देखिए, और ये सच बात है कि कुछ लोग कभी-कभी ऐसी टिप्पणियां कर देते हैं जिनके साथ कोई आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन अच्छी बात है कि कई बार इस तरीके की टिप्पणियों को बहुत गंभीरता से ना लेके उनको उनकी सही जगह दिखाई जा सकती है और पूरा देश शायद यही कर रहा है। बबलू खान यहाँ पर उसका जीता जागता उदाहरण है और तमाम यहाँ पर हमारे लोग मौजूद हैं। तो एमडी दास जी, आप भी हमारे साथ बीच में आ गए हैं। हमने सुना कि जब सत्संग चल रहा है तो थोड़ा सा कीर्तन भी चल जाए, क्योंकि बिना उसके पूर्ण पूर्णाहुति नहीं होती है। जी
देखिए, भगवान राम ने हमेशा समाज के अंतिम लोगों को गले लगाया, सबरी, कोल, भेल, वनवासी, प्रेम का संदेश दिया। तो हम भी अयोध्या से भगवान का उसी संदेश को ये भजन के माध्यम से, भजो रे मन प्रेम से राम रघुरैया, भजो रे मन राम रघुरैया, भजो रे मन प्रेम से राम रघुरैया,
प्रेम से राम रघुरैया, भजो रे मन प्रेम से राम रघुरैया।
झूठे फल से सबरी तर गई बिछा पुरान चटैया, झूठे
फल से सबरी तर गई बिछा पुरान चटैया।
चंदन चढ़ा के कुबरी तर गई केवट चढ़ा के नैया, भजो रे मन प्रेम से राम रघुरैया, भजो रे मन प्रेम से राम रघुरैया। मरा मरा जप वाल्मीकि जी हो गए ब्रह्म गोसैया, मरा मरा जप वाल्मीकि हो गए ब्रह्म गोसैया। यवन हराम नाम कही तर गए तर गए सदन कसैया, भजो रे मन प्रेम से राम।
बहुत सुंदर। देखिए, जब राम की बात हो रही है तो उन श्री राम की बात हो रही है कि जी, जो दीनानाथ राम की बात हो रही है, कहते हैं कि जब वो राज्याभिषेक के लिए लंका से जब वापस आए तो उनका सिर्फ एक स्टेट गेस्ट था जो उनकी तरफ से आमंत्रित थे, वो थे केवट। तो वो थे राम जो उनके दुर्दिनों के साथी थे, वो उनके अच्छे दिनों के साथी नहीं थे। तो मुझे लगता है कि राम राज्य ये भी सिखाता है कि जो आपके साथ है वो हमेशा आपके साथ रहे, और यही उनका संदेश है। महंत राजू दास जी, कुल मिला के प्रभु की कृपा हो गई, नल नील अंगद गद बिकटासी तहिर दधिमुख, इन सबकी बात कही जाती थी, लेकिन जिन पे कृपा हो गई वो राम दुआरे तुम रखवारे हो गए। तो उन वो कृपा कैसे मिलेगी?
राम द्वारे तुम रखवारे होत ना आज्ञा बिन पैसारे। अयोध्या के मुख्य केंद्र पर और राम जी के मुख्य द्वार पर हनुमान जी का वास है, दुर्ग है। और हनुमान जी जो भी भक्त अयोध्या में आते हैं, हनुमान जी के दर्शन पूजन करने के बाद भगवान श्री राम के चरणों में नतमस्तक होते हैं और वो कामना करते हैं कि हमारा परिवार सुखी संपन्न रहे, देश धन धान्य से परिपूर्ण रहे। अयोध्या इसके लिए जाना पहचाना जाता है। आप देखेंगे कि हनुमानगढ़ी के पूर्व के संतों ने एक जो है नमाज का कार्यक्रम और मस्जिद निर्माण का, मतलब शुद्ध रूप से हनुमान जी शुरू से चाहते हैं सौहार्द के रूप से, और आपस में अयोध्या की जो कल्चर है, एक तरफ अजान और एक तरफ जो है सीताराम नाम संकीर्तन, दोनों चलते रहता है। तो यहाँ से पूरे देश को, पूरे विश्व को सीख लेना चाहिए यहाँ के साधु संतों से, यहाँ के हिंदू और मुसलमानों से। तो पूरे देश को शुभकामना, पूरे देश को बधाई। किसी के बरगलाने में नहीं आना चाहिए, कोई किसी भी प्रकार की भाषा बोले उसके भाषा में ना आकर यहाँ के साधु संत जो कहते हैं, जो बताते हैं उनके।
चलिए इसी बात पे कुछ आप सुनाना चाहते हैं डॉक्टर साहब, मैं चाहूंगा कि आप भी अपनी बात।
देखिए, अयोध्या मैं सुनाऊंगा भी और कुछ बताना भी चाहता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि अयोध्या जिस तरह से अब विश्व मंच पर स्थापित होने जा रही है, वैसे तो अयोध्या का इतिहास बहुत बड़ा है, सबसे पुराना है और हम सब लोग इसको सात मोक्षदायिनी पुरियों में सर्वश्रेष्ठ पुरी मानते हैं। इसलिए अयोध्या में केवल जो यहाँ का आने का जो मतलब है कि लोग बोलते हैं कि केवल हम अयोध्या में दर, केवल दर्शन करके ही कुछ यहाँ कृतार्थ हो जाते हैं। जा मज्जनते बिनहि प्रयासा ते समीप नर पावही मम समीप नर पावही बासा। तो इस अयोध्या में इतनी गरिमा है, तो दो लाइन में इस अयोध्या की गरिमा के बारे में बताना चाहूँगा और सब अपने साथियों से भी चाहूँगा कि कहूँ अइबे न जइबे अवध रहबे, कहूँ अइबे न जइबे अवध रहबे, कहूँ अइबे न जइबे, रोज रोज सरयू माँ डुबकी लगैबे, रोज रोज सरयू माँ डुबकी लगैबे, नागेश्वर नाथ का दूध चढ़ैबे, अरे राम पयड़िया में रम रहबे, कहूँ अइबे न जइबे अवध रहबे, का हूँ। एक बार और बताना चाहता हूँ, और ये बात खासकर विशेष मैं ओवैसी के लिए कहना चाहता हूँ कि वक्त आ गया मंदिर निर्माण का, वक्त आ गया मंदिर निर्माण का, साफ साफ कहना होगा, राम भक्ति की धवल धार में हर मन को बहना होगा, जिसे राम की जन्मभूमि लगी पराए वो मेरा देश छोड़ जाए, अब तो हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी बनकर ही रहना होगा, अब तो हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी बनकर ही रहना।
चलिए, कुल कुल मिला के कुल मिला के मुझे लगता है कि जो है राम की मर्यादा और राम का प्रताप वो अपने आप जिस तरीके से मंदिर का मार्ग अगर तथ्यों के आधार पर आस्था पर तथ्यों की मुहर लगी है, तो मुझे लगता है कि भारत के संविधान पर और राम के प्रताप पर दोनों पर सबको भरोसा होना चाहिए। निश्चित तौर पे आप लोग को है भी, ये अच्छी बात है। लेकिन करपात्री जी, कुल मिला के जो बात अभी लगातार हम लोग चर्चा कर रहे थे, मैं आपसे भी एक चीज़ जरूर पूछना चाहूँगा। जब बार बार मस्जिद की भी बात आ रही है, यहाँ पर पाँच एकड़ मस्जिद जमीन जो मस्जिद के लिए दी गई है, पहले क्या होता था कि जब इस तरीके की बात आती तमाम साधु संत, तमाम राजनीतिक दल ऐसी बात करने लगते थे कि नहीं, अयोध्या के प्रीमाइस में नहीं बन सकते। लेकिन यही आज साधु संत कह रहे हैं कि अजान की आवाज़ और मंदिर की घंटियों की ध्वनि वो आपस में संपूर्णता को प्रदान करती हैं। तो ये जो एक तरीके से बदलाव आया है, इसे तो सकारात्मक है और इसका इस्तकबाल किया जाना चाहिए।
जी, अब हम लोगों ने वो सोच छोड़ दिया है। अयोध्या में कहीं भी मस्जिद बने कोई, मुझे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन ये है कि बाबर के नाम पे मस्जिद कहीं नहीं बनना चाहिए। एपीजी एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से मस्जिद बने, वीर अब्दुल हमीद के नाम से बना मस्जिद बने, रसखा नाम से मस्जिद बने, बाबर के नाम पे कोई मस्जिद नहीं है। अब हम लोगों से प्रार्थना करते हैं कि आओ लगावे की बात करें, आओ लगावे की बात करें, या लगावे ने है इस देश को मारा, और नीचे को है कोई झुकता नहीं, इनका उनका सबका चढ़ा पारा, और किसी को मंदिर किसी को मस्जिद है चाहिए, किसी को गुरुद्वारा, जो कुछ चाहिए इन्हें सब दे दो, हमें चाहिए हिंदुस्तान हमारा, हमें चाहिए हिंदुस्तान हमारा।
चलिए, बहुत सुंदर। चलिए, गोरक्षनाथ जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि इस स्थिति में जो अभी जो बताया आपने कि मंदिर मस्जिद सब एक दूसरे के पूरक हैं और कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ लोग जब इस तरीके की बात करते हैं तो ये जो बदलाव है उस बदलाव को कई बार प्रतिक्रिया से नहीं बल्कि अपना दिल बड़ा करके और इतना विस्तार देकर राम को वाकई आत्मसात करके उसका जवाब दिया जा सकता है। आपका संदेश।
बोले सच्चिदानंद भगवान की जय हो, बोले श्री राम जन्मभूमि की जय हो। यहाँ पर उपस्थित समस्त माताओं बहनों, प्रिय राम भक्तों, हमारे हृदयस्थ संत समाज, मैं सर्वप्रथम बात ये कहना चाहता हूँ प्रिय बंधुओं कि जो भरा नहीं है भावों से, जिसमें बहती रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है, जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। मैं तो ये कहूँगा कि जो राम जी के प्रति ऐसी विचारधारा अपने मन में लाते हैं, राम जी सबके हैं, राम सबके हृदय में रमे हुए हैं, राम सबके हैं। Ram MANDIR के लिए किसी को विघ्न बाधा डालना नहीं चाहिए। और Ram MANDIR मेरे बंधुओं भव्य नव्य निर्माण राम जी का मंदिर बने।
जो एविडेंस दिए जो फ़ोटो जिनका एविडेंस था,
और रही बात, ये बहुत बहुत बधाई देता हूँ, बहुत बहुत साधुवाद सुप्रीम कोर्ट को, मान्यवर माननीय श्री नरेंद्र भाई मोदी जी को और पूज्य योगी आदित्यनाथ जी को, सबको बहुत बहुत साधुवाद, सबको बहुत बहुत बधाई।
जिन्होंने सारा फ़ोटो दिया था, जिनका एविडेंस था, आप उनसे फ़ोटो इन्हीं का सारा फ़ोटो है। एविडेंस
और मेरे बंधुओं, जहाँ तक Ram MANDIR का निर्माण हो अल्प समय में, रही बात सरकार इसको तय करे कि ट्रस्ट में कौन रहेगा, कैसा रहेगा, इसको सरकार जाने, ये सरकार का कार्य है।
सारा सारा एविडेंस तिवारी जी का।
जय सिया राम।
देखिए,
जी जी, आप कुछ कहना
माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो अपने उद्बोधन में एक बात कहा कि अब हम सब लोगों की एक जिम्मेवारी और बढ़ गई। जिम्मेवारी क्या? अपना सुधार देश की सबसे बड़ी सेवा है। हम ये मन से, वचन से, कर्म से प्रयास करें कि हमारे द्वारा किसी भी कीमत पर सद्भाव प्रभावित न हो, भाईचारा हम लोगों का सुदृढ़ होता जाए, मजबूत हो और राष्ट्रवाद के हम रास्ते पर चलते रहें और अपने देश की गरिमा महिमा को बढ़ाते रहें और किसी भी तरह से नफरत में न फंसे। यही जो है हम लोग प्रयास करते रहेंगे, यही हम लोगों का संदेश है।
तो कुल मिला के ट्रस्ट तो बन ही जाएगा, लेकिन जो आपसी ट्रस्ट है वो ज़्यादा ज़रूरी है।
बिल्कुल आपसी ट्रस्ट बहुत ज़रूरी है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये अयोध्या नगरी है, मर्यादा पुरुषोत्तम राम की नगरी है और अयोध्या ने सदियों से पूरे विश्व को एक आईना दिखाया है, एक जीवन जीने की प्रवृत्ति सिखाई है, क्योंकि ये मर्यादा की नगरी है। तो सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया और पूरे भारत ने दिल से इसको स्वीकार किया, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, और ये किसी की हार और किसी की जीत नहीं है।
अच्छा ठीक है, उनका एक कुछ कह रहे हैं, एक शब्द नहीं हमारे द्वारा, मैं जगत गुरु होना कहवाना चाहता हूँ।
सब लोग इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को दिल से स्वीकार किए हैं। किसी भी अनर्गल व्यक्ति की बातों में देश की जनता ना आवे और सुप्रीम कोर्ट के आदेश का सम्मान करे, यही कहना चाहता हूँ।
बिल्कुल अच्छा संदेश।
इसके साथ एक प्यारी सी कड़ी कहना चाहता हूँ कि अरे ख़त्म भइल, अरे ख़त्म भइल Ram MANDIR वाला इहो मैटर, अरे ख़त्म भइल Ram MANDIR वाला इहो मैटर, मंदिर बनी अब बेटर, मंदिर बनी अब बेटर।
जय हो।
आज और फैसला पे जज साहब कैले सिग्नेचर, फैसला पे जज साहब कैले सिग्नेचर, और दिल्ली से वकील साहब लेके अइले लेटर, मंदिर बनी अब बेटर, मंदिर बनी अब बेटर। जय श्री राम।
चलिए, कुल मिला के देखिए, जब भाव ऐसे ही रस में बहते हैं, छंदों में बहते हैं, और इन भावनाओं को समझने की आवश्यकता है।
एक धर्माचार्यों का अनुरोध है जिसको मैं प्रस्तुत करना चाह रहा हूं। मैं तपस्वी आचार्य पीठाधीश्वर श्रीमद जगत गुरु रामानंदाचार्य स्वामी परमहंसाचार्य उर्फ महंत परमहंस दास ये हिंदू धर्माचार्य एक प्रमुख धर्माचार्य हूँ। मैं बताना चाहता हूँ कि ये मस्जिद बाबर के नाम से न बनाई जाए और यदि राम कृपा के नाम से मस्जिद बनाई जाए तो सोने की ईंट लेकर के दिए जगत गुरु परमहंसाचार्य वहां पहुंचेंगे कार सेवा के लिए।
चलिए, कुल मिला के मुझे लगता है कि ये जो है तय करने का अधिकार जिनको मस्जिद बनानी है ये उनको है, और उसमें मुझे लगता है कि शायद जब सर्वधर्म समभाव की हम बात कर रहे हैं, गंगा जमुनी तहजीब की बात कर रहे हैं, तो एक पत्रकार होने के नाते, एक भारतीय नागरिक होने के नाते मुझे लगता है भारतीय संविधान उनको ये हक देता है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें निकल जाती हैं और जब जो मूल मुद्दा था वो अगर सॉर्ट आउट हो चुका है तो उसके बाद मुझे लगता है कि क्षण भंगुर और जो क्षुद्र चीजें हैं उनमें शायद ना फंसा जाए, मुझे लगता है। जी, आप कुछ कह रहे थे?
मैं कहना चाह रहा था कि किसी भी रूप से, किसी नाम से नहीं, सद्भाव के द्वारा बनाई जाए। और सद्भाव के द्वारा जब बनाई जाएगी, चूँकि सद्भाव का अयोध्या एक मर्यादा की नगरी है और मर्यादा की नगरी सदा ही मर्यादा की बात की है और सद्भाव की बात की है। और सद्भाव यदि देखना है तो वास्तव में चले आइए अड़गड़ा चौराहा, जहाँ मैं रहता हूँ, वहाँ सद्भाव देखिए कि एक तरफ उत्तर गेट में मजार है और पूरब में मस्जिद है, जहाँ ज्ञानदास जी ने मस्जिद के लिए हनुमानगढ़ी की भूमि को दिया है और मंदिर भव्य रूप से मस्जिद बनाई गई है। उस मस्जिद को जो हनुमानगढ़ी के कब्जे में थी, हनुमानगढ़ी ने उसको बिल्कुल सुपुर्द किया मस्जिद को, ये सद्भाव का विचार दिया। जब ये राजू दास जी कह रहे थे कि नमाज अदा कराई गई, हनुमानगढ़ी जैसे सिद्धपीठ जहाँ देश नहीं अपितु विश्व देखता है, विश्व आकर के वहाँ नतमस्तक होता है, चाहे देश का प्रधानमंत्री आए, चाहे मुख्यमंत्री आए, चाहे जो भी, हनुमानगढ़ी इसके बाद भी सद्भाव ये संतों ने दिया है। तो अयोध्या से सीख लेने की आवश्यकता है कि अयोध्या के साधु समाज, अयोध्या का सनातन अवलंबी किस तरह से सद्भाव की बात करता है, सद्भाव के विचार रखता है। इसलिए सद्भाव की किसी नाम की आवश्यकता नहीं है, सद्भाव की जरूरत है।
बिल्कुल सही बात है। जी, आप कुछ कहना चाहते थे डॉक्टर साहब?
सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि भारतवर्ष में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो किसी भी धर्म को मानने वाला हो, उसको यह जानना चाहिए कि संविधान के पहले पृष्ठ में भगवान रघुनंदन राम का ही चित्र है। ये सभी को जानना चाहिए। उसी में एक शब्द मैं कहता हूँ कि जो भरा नहीं है, श्री राधे, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि भाव जब आंखों में दिखता है बिंदु सा, भाव जब आंखों में दिखता है बिंदु सा, हर नजर भीग कर साथ दिया करते हैं, जाने अनजाने पहचाने दीवाने सभी, प्रेम घूट प्याला दिल खोल पिया करते हैं। धर्म और जाति क्या, अमीर हो गरीब सभी, राह बस ईस का बिंदास जिया करते हैं। सुंदर सलोना सुशील और पुनीत अतुल, बोले वही सुंदर है, सलोना है, सुशील है, पवित्र है, पुनीत है, अतुलनीय है। बोले कौन? बोले जगत को त्याग राम नाम लिया करते हैं, जगत को त्याग राम नाम लिया करते हैं।
चलिए, जब त्याग और तपस्या की जब बात आएगी तभी बात आएगी। तो गोरक्षपीठ से हमारे साथ कुछ यहाँ दर्शक आए हुए हैं। मैं चाहूँगा कि आप भी गोरक्षपीठ से आए, मुख्यमंत्री जी भी वहीं से आते हैं, और ऐसे में Ram Mandir का फैसला आया है, आपके भाव?
हमारे भाव यही हैं कि जब जब राम जी अयोध्या आए वनवास से तो उन्होंने जब राजाभिषेक अपने दरबार में ऐलान किया कि मैं अब केवल अपना ये, मैं अब जनता का सेवक हूँ। और ये भाव हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने दिया, जो अभी मैं प्रयाग में था पिछले उसमें, तो उन्होंने <clears throat> वो चरण धोया, उनके
जी बिल्कुल, वाल्मीकि समाज के जो सफाई कर्मी थे, जी बिल्कुल
चरण धोया, ये बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल। और मुझे लगता है ये जो है राम को सही मायने में आत्मसात करने की बात है।
आदर्श यही है। और एक आदर्श और है, जड़ चेतन जग जीव जत, जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम में जान, बंदों सबके पद कमल सदा जोर जुगपान। जय।
बिल्कुल, अगर ये संदेश समझ लिया जाए तो शायद ना कोई वैमनस्य रहे, ना किसी तरीके का कोई झगड़ा रहे। क्यों वरुण दास जी, क्या कहेंगे?
जी, वैमनस्यता समाप्त होना चाहिए, हो भी गया है। इतना सुंदर आया कि देश में प्रेम और सौहार्द है और हमारे भगवान रामलला विराजमान है। स्वागतम ते महाबाहो कौशल्यानंद वर्धना। एक मुसलमान कवि रहीम रास खान खान खाना साहब ने, रसखान ने स्वयं कहा, खेलत खात फिरे अंगना, पग पैजनी बाजत पीर कछोटी, वा छवि को रस खाने बिलोकत भारत काम कला नीत कोटि, काग को भाग बड़ो सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी, काग को भाग बड़ो सजनी, हरि हाथ सो ले गयो माँ। ये तो प्रेम का संदेश अयोध्या देता है। सब नर करई परस पर प्रीति, चल ही स्वधर्म निरत श्रुति। अपने अपने कार्य करते हुए प्रेम करना। ये
बिल्कुल जी नारायण मिश्रा जी,
देखिए, मैं बताना चाहता हूँ, ये अयोध्या है, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की ये नगरी है। कारण है कि यहाँ तो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया वाली उक्ति चरितार्थ है। यहाँ भगवान राम ने हरिजन गिरजन को भी गले से लगाया, प्रेम में सबरी के जूठे पैर खाए, कबीर रहीम रसखान कारो मियाँ नजीर बीबीताज जैसे मुसलमानों को भी गले लगाया। यहाँ तो शांति और सौहार्द, अमन और चैन की नगरी है, यह प्रेम की नगरी है। यहाँ किसी तरह से भी कोई उन्माद नहीं होता। यहाँ तो हमेशा सौहार्द की गंगा बहती है, गंगी जमनी तहजीब बहती है यहाँ पर। यही मैं आपको संदेश देना चाहता हूँ।
हमारे साथ बीच में आचार्य लक्ष्मण दास जी भी पधार चुके हैं। लक्ष्मण दास जी विदेशों में राम कथा का प्रवचन करते हैं, तो जब ये फैसला आ चुका है लक्ष्मण दास जी, तो विदेशों से किस तरीके की प्रतिक्रिया आ रही है और आपके भाव?
ऐसा है कि आज के संदर्भ में अगर देखा जाए, सच्चाई ये है कि आज ही अभी Australia, New Zealand, Canada, America कई जगह से मेरे पास फ़ोन आए और लोग यही प्रश्न कर रहे हैं, क्योंकि जब मैं वहाँ जाता था तो लोग पूछते थे, स्वामी जी आपके अयोध्या से आप हैं चूँकि, तो अयोध्या में आपके राम जी कब अपने स्थान पर विराजमान होंगे? तो प्रश्न ये नहीं है कि श्री राम जन्मभूमि को आज आज़ादी मिली, प्रश्न ये है कि राम तो चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी हो, क्योंकि रम क्रीड़ायाम धातु से राम शब्द की उत्पत्ति होती है, तो रम क्रीड़ायाम धातु का आशय ही यही है कि जो सब में रम रहा है, और जो सब में रम रहा है तो वो चाहे कोई हिंदू हो, कोई मुस्लिम हो, कोई सिख हो, कोई ईसाई हो, आज सारी दुनिया में जो एक उत्साह, जो एक लहर दौड़ रही है वो इस बात की कि अब हम शायद हमारे श्री राम, क्योंकि राम केवल हिंदुओं के लिए नहीं, मानव जाति जो है यदि सुसज्जित और व्यवस्थित होना चाहती है तो श्री राम का आश्रय चाहिए, राम के आदर्श चाहिए, राम के आचरण चाहिए, और श्री राम के बिना समूचा पूरा समूचा विश्व समुदाय, समूची समूची मानव जाति जो है वो शायद अधूरी थी, जिसको आज हमारे माननीय न्यायालय ने हम लोगों को वह स्थान प्रदान किया कि जिसके लिए हमें आज गर्व महसूस हो रहा है।
जय श्री राम।
चलिए, बिल्कुल लक्ष्मण दास जी, मुझे लगता है कि कार्यक्रम जो अपने अंतिम समय पे है और राम की तो कथा जो है, हरि कथा अनंता, तो अब ये तो अनंत है, समय ना आप कहने में थकेंगे ना हम सुनने में थकेंगे, और लोग भी सुनते रहेंगे, श्रवण करते रहेंगे, बोलते रहेंगे, लेकिन समय की अपनी सीमा होती है। और कुल मिला के फिर अयोध्या की धरती में जब आज राजनीति का हम ये शो कर रहे हैं तो उसके बाद फिर साबित किया कि आखिर में अगर इसके निष्कर्ष के तौर पे कहूँ कि राम का मंदिर सिर्फ एक भवन नहीं बल्कि एक आदर्श चरित्र निर्माण और राष्ट्र मंदिर का निर्माण है, जो भाव सबके अंदर कूट कूट के भरा हुआ है, वो अयोध्या की धरती ये संदेश दे रही है। और ये सबको समझना होगा, समझना चाहिए भी, और चाहे वो जैसे समझे, वो संविधान समझाएगा। संविधान बहुत सक्षम है और लोकतंत्र यहाँ का जीवंत है। जो राम के आदर्श हैं, राम की मर्यादा है, वो उसकी स्थापना तय है। आप आखिर में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।